T20 वर्ल्ड कप के सेमी फाइनल में आस्ट्रेलिया से हारने के बाद भागु खोई कप्तान हर्मन प्रित कौर्ण कहा इससे ज़्यादा दुर्भाग्य की बात नहीं हो सकती जी हाँ, एक बार फिर भारतिय महिला टीम का वर्ल्ड कप जीतने का सपना तूट गया नॉक आउट मैच में एक बार फिर आस्ट्रेलिया ने भारत का दिल तोड़ दिया T20 वर्ल्ड कप के सेमी फाइनल मुकाबले में आस्ट्रेलिया ने टॉस जीत कर पहले बल्ले बाजी करते हुए 172 रन बनाए 173 रनों के जवाब में भारती टीम शुरुआत में लड़कडा गई परन्तु हर्मन प्रित कोर और जेमीमा रोडरिक्स ने जबरदस्त पारी खेलते हुए मैच को बनाए रखा परन्तु हर्मन प्रित के दुर्भागे पूर्ण रन आउट ने भारत का वर्ल्ड कप जितने का स्थपना तोड़ दिया और महिला टीम पाँच रनों से हार गई मैच के बात पोस्ट मैच प्रिजन्टेशन में अपने आशू को चश्मे से चुपा कर भारतिय कप्तान ने भरे दिल से कहा मैं और जेमीमा ने बल्ले बाजी में मोमेंटम को वापस पा लिया था परन्तु जिस तरह से मैं रन आउट हुई इस से ज़्यादा दुर्भागी के बात नहीं हो सकती हमें इसकी उमीद नहीं थी कप्तान ने आगे कहा नतीजा हमारे पक्ष में नहीं रहा लेकिन इस टूनामेंट में हमने जैसे खेल दिखाया है उससे मैं खुश हूँ दोस्तों भले ही भारतिय महिला टीम वर्ल्ल कप से बाहर हो गई है लेकिन इन्होंने जैसे आखरी तक ऑस्ट्रेलिया से लड़ा उस पर पूरे भारत को गर्व है आप भी भारतिय टीम के लिए कुछ कमेंड में जरूर लिखें धन्यवाद